वेल्कम गाईज मेरा नाम तासीर है और इस वीडियो में मैं याट करने बाला हूँ पावर वर्सिस आमेर पेशा और जलमी वर्सिस कराची का एक और मैच है जिसके अंदर मैच 17 है पीए से लेट का तो उसके अंदर तगड़ी बॉलिंग कमबैक किया है आमेर ने आमेर मतलब कंसिस्टेंटली ठीक ठाक बॉलिंग कर रहे थे लेकिन उनके हरकतों की वज़े से वो किट्री साइज हो रहे थे लेकिन ये जो उन्होंने करामात कर दिखाई है शायद दो विकेट लिए पहले ओबर थे चलो स्टार्ट करते है वीडियो को लेस्टार्ट दी वीडियो ना आउट है या बॉल चीदी आ रही है तगडी बॉल दी यार शाहिन शार्ट वाली बॉलिंग करा रहे है यार यार हूल दे रहे हैं बाबर को ओड़ दे दिया बॉल बहुत तगडी थी थी बॉल अन्बीटबल बॉल थी रिव्यू ले लिया यार बॉल हिट कर रही है पैड को लाइन पर भी है विक्टो पर भी है कोई खराबी नहीं थी इस बॉल में कोई भी जरा सी भी बहुत तगडी बहुत तगडी वोलतीं कि अब मैक्स सेवनीन और इसको जीरो जीरो पर गिरा दिया था इन्होंने पहली बोर पर और क्या खतरनाब गॉलिंग किया यार शाहीन आफरीदी जो पांच विकेट लेकर गए थे पिछले मैच में उसमें हमने देखा था कुछ खतरनाक बोले पड़ी थी उन बोलों की टककर भाई उसी लेविल की बोलिंग कियें उसी लेविल की भाई इन्होंने बता दिया है मैं भी जान है मेरे अंडर वो टैलेंट है कि मैं वो बॉलिंग करा सकता हूँ तोड़ा इस तरीके से लेकर आते हैं अपना ओवर दी शोल्डर बॉल को बॉल डालते हैं अंदर की जरव तो वो ये एंगल बन जाता है शाहिन जो है कलाई से डालते हैं शाहिन की बात छोड़ते हैं आमिर की बात करते हैं फिलाल आमिर इ और रिस्पेक्टफुल इन्होंने मैंने देखा है कि कुछ पिक्चर्स में कि उन्होंने रिस्पेक्ट के साथ बावर को आउट करने के साथ को सेलिबिरेशन किये हुआ है तो अच्छी बात है सबसे पहले अगर बात करें इस बोलिंग की अन्बीटेविल थी यार यह दोनों बोले जिस पर विकेट लिया है नोने लबीड़ू बीट करी नहीं सकते भाई क्या खतरनाक बोलिंग थी यूँ बोल आती है और सीधी हो जाती है पढ़ने के बाद बीटेविल कैसे करते हैं मुझे पता भी नहीं लेकिन आमिन न वाकई में कमाल किया है तारीफ तो बनती है सबस्क्राइब कर लोग चैनल को मिलने हैं नेक्स वीडियो में से बाई बाई साइनिंग आप